तो दोस्तों आप में से जो PUNE यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने वाला है या ले सकता है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करो, और अदर यूनिवर्सिटी में भी अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करना, जिससे ओवरऑल प्लानिंग बनाने में हमें हेल्प होगी और मुझे ये पता चलेगा कि आप कौन से यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहे हो, तो वहाँ पे 2024 के अकॉर्डिंग अगर कुछ चेंजेस हो रहा है तो ज़रूर मैं आपको अपडेट करूंगा। साथ में मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि PUNE यूनिवर्सिटी में 2024 में नया पैटर्न आ चुका है। अगर आप इसके detailsyllabus को अगर गूगल पे सर्च भी करोगे तो जल्दी आपको नहीं मिलेगा, इसलिए मैं आपके बहुत सारी चीज़ों को ईजी कर दूंगा, जिससे आपका एडमिशन के आगे का रास्ता बहुत ईजी हो जाएगा। साथ में मैं आपको बता देना चाहता हूं pradeep giri academy ये हमारा इंजीनियरिंग, बीएससी और डिप्लोमा के लिए स्पेशल चैनल है। अराउंड 1300 हमने इसके ऊपर वीडियोस अपलोड किए। देखो अगर आप ध्यान से देखोगे बाटू यूनिवर्सिटी का पेपर चल रहा है, केटी पेपर चल रहा है। देखो मैंने twenty four, uh, twenty one hours पहले मैंने वीडियो बनाया, देखो वन डे पहले वीडियो बनाया। देखो यहाँ पे हमने most important question engineering mathematics 1 Batu university, ये मैंने एक दिन पहले वीडियो बनाया, 4000 से ज़्यादा लोगों ने देख लिया। तो आप जाके एक बार इस चैनल को ध्यान से देखोगे, देखो हमने एप्टीट्यूड के कोर्सेज भी प्लेसमेंट के लिए कैसे करना है, आगे प्लेसमेंट कैसे लेना है, ये भी हमने यहाँ पे स्टार्ट कर दिया। अलग-अलग कंपनीज के पीवाईक्यूज भी हम यहाँ पे अपलोड कर रहे हैं, तो इसे भी 1100 से ज़्यादा लोगों ने देख लिया। तो बहुत ही प्यारा चैनल है, अगर आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके फटाफट सब्सक्राइब कर लो। अब चलते हैं दोस्तों वन बाय वन syllabus की ओर, और आप चाहे जो भी यूनिवर्सिटी से हो आप उसे सब्सक्राइब कर लो, और नीचे प्लीज याद से अपने यूनिवर्सिटी का नाम लिखो, जिससे मुझे पता चले कि आप कौन से यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो। FIRST YEAR ENGINEERING 2024 pattern, सबसे पहली चीज ये आप समझ लो, आप चाहे कौन से भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन ले रहे हो, मोस्टली 70-80% यूनिवर्सिटी का फर्स्ट ईयर का syllabus सेम होता है। तो इसलिए अब यहाँ पे जो मैं आपको syllabus दे रहा हूँ दोस्तों, ये देखो, ये फर्स्ट ईयर के syllabus में मैं आपको फर्स्ट सेमेस्टर का syllabus सबसे पहले बता दूं, उसके बाद मैं कुछ सब्जेक्ट के आपको detailsyllabus भी बताऊंगा, ये भी बता दूंगा कि कौन सा सब्जेक्ट सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट है जिसको आपको स्टार्टिंग से हैंडल करना है। मैंने आगे भी आपको बताया है। और आपके मन में और भी जो भी क्वेश्चंस होंगे बुक से रिलेटेड, ये वो PUNE यूनिवर्सिटी में कौन सा बुक फॉलो होता है, सब चीज़ें अगर आप बोलोगे तो मैं नीचे आप कमेंट करो तो मैं उसके अकॉर्डिंग वीडियो बना दूंगा। आप देखो यहाँ पे सेमेस्टर 1 दिखाई दे रहा है, सेमेस्टर 1 अगर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा तो ये देखो यहाँ पे पहले मैं सब्जेक्ट पे आ जाता हूँ, सब्जेक्ट पहले आपको एक्स पे, हाँ अब देखो यहाँ पे दोस्तों अगर आप ध्यान से अच्छे से देखोगे तो ये अपना सेमेस्टर 1 के सब्जेक्ट्स हैं। मतलब आने वाले अगर जो स्टूडेंट PUNE यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहे हैं तो आने वाले 3 महीने के बाद हो सकता है कि उनको फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर देना पड़े। ऑलमोस्ट नवंबर लास्ट या दिसंबर स्टार्टिंग में हो सकता है, या तो नवंबर के स्टार्टिंग में हो सकता है, बट समझ के चलो कि नवंबर के स्टार्टिंग में कॉलेज में तो स्टार्ट हो जाएगा, फिर उसके बाद आपको डायरेक्ट पेपर देने जाना होगा। तो ऑलमोस्ट आप अगस्त में जाओगे कॉलेज में, तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, मतलब दो से तीन महीने का टाइम मिलता है। उसके बाद आपको ये पूरा का पूरा सिलेबस रेडी करना होता है। इसलिए स्टार्टिंग से ही अगर आपको बहुत सारी चीज़ें पता हो तो दिक्कत नहीं होता, नहीं तो फर्स्ट ईयर में बहुत सारे स्टूडेंट को फर्स्ट सेमेस्टर में बहुत सारे केटी आता है। अब देखो दोस्तों, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स वन, तो यहाँ पे इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स वन के सिलेबस में थोड़ा चेंजेस किया है PUNE यूनिवर्सिटी में। जो बी फोर सिलेबस था, क्या चेंजेस किया वो भी मैं आपको बताऊंगा। देन दोस्तों engineering physics and engineering chemistry है, ये दोनों में से कोई भी एक सब्जेक्ट्स आपको फर्स्ट सेमेस्टर में होगा और दूसरा अगर समझो किसी को केमिस्ट्री है तो दूसरे को फिजिक्स होगा। हो सकता है कि आपके कॉलेज में अलग अलग डिवीजन हो जिसमें से ए बी सी को फिजिक्स हो और उसके आगे वाले डिवीजन को केमिस्ट्री हो, ऐसा भी होता है दोस्तों। इसके बाद हाँ, वही अगर आप मुंबई यूनिवर्सिटी में अगर आप एडमिशन लेते हो तो ऐसा नहीं है। मुंबई यूनिवर्सिटी में फर्स्ट सेमेस्टर में आप अगर एडमिशन लेते हो तो आपको फिजिक्स रहेगा, सेकेंड सेमेस्टर में भी फिजिक्स रहता है, physics one and physics two ऐसे करके, अप्लाइड फिजिक्स। देन इसके बाद केमिस्ट्री भी दो रहता है, पर यहाँ पे PUNE में ऐसा नहीं है। PUNE में पहले बार फिजिक्स पढ़ो तो दूसरे बार केमिस्ट्री। देन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मुंबई यूनिवर्सिटी में अगर हम देखें तो बी डबल ई होता है, यहाँ पे बी डबल ई है बट साथ में बी एक्स सी करके एक सब्जेक्ट्स भी है। देखो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो अगर जिनको ये फर्स्ट सेमेस्टर में तो ये सेकंड सेमेस्टर में आ जाएगा। Then engineering graphics and engineering mechanics, अगर किसी को ग्राफिक्स पहले है तो उसको मैकेनिक्स बाद में होगा, या तो मैकेनिक्स पहले है तो ग्राफिक्स बाद में होगा। एंड दोस्तों एक नया उन्होंने सब्जेक्ट लाया, फंडामेंटल ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। तो यहाँ पे इन्होंने ये सब्जेक्ट भी एक लाया, जैसे इन, इनका एक सब्जेक्ट था पीपीएस करके, हमारे यूट्यूब चैनल pradeep giri academy पे उसके भी पूरे के पूरे वीडियोस अपलोड हैं, पर वो आपको सेमेस्टर टू में मिलेगा। तो इन्होंने यहाँ पे एक नया सब्जेक्ट इंप्लीमेंट किया है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ओवरऑल ये पूरा का पूरा पार्ट है। इसके अंदर से सर डिफिकल्ट सब्जेक्ट कौन सा है, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स वन एक डिफिकल्ट सब्जेक्ट माना जाता है, जहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जिसको आपको अच्छे से रेडी कर लेना चाहिए। इंजीनियरिंग मैकेनिक्स एक डिफिकल्ट सब्जेक्ट माना जाता है और एक बी डबल ई आप ले सकते हो डिफिकल्ट सब्जेक्ट में। अगर इतनी चीज़ें मोस्टली ज़्यादा से लोग जो फेल होते हैं दोस्तों यही सब सब्जेक्ट में फेल होते हैं। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे मैं आपको इंजीनियरिंग फिजिक्स का सिलेबस है, मैं आपको सबसे पहले मैथ्स का सिलेबस बता दे रहा हूँ। ये देखो, देखो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स वन। पहले क्या होता था पता है, एंड सेम सेवेंटी मार्क्स का PUNE यूनिवर्सिटी में होता था और इन सेम होता था। अगर आप जाके देखोगे बहुत सारे मेरे इस, अ, pradeep giri academy चैनल पे इन सेम है, इन सेम तो वन मंथ के बाद ही आ जाता था, पर अभी उन्होंने इन सेम हटा दिया है और उसके बदले यहाँ पे इन्होंने क्या किया, एंड सेम वैसे ही रखा, इन सेम को वो अलग तरह से कंडक्ट करने वाले हैं। मतलब पहले इन सेम भी यूनिवर्सिटी का ही पेपर होता था, बट अब वो चेंजेस हुआ है। बाद में टर्म वर्क ट्वेंटी फाइव मार्क्स का, मतलब ये पूरा मिला के वन ट्वेंटी फाइव मार्क्स है आपको। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे सिलेबस में क्या चेंजेस हुआ है, बहुत सारे लोग बहुत खुश हो रहे हैं, यार अच्छा हुआ सिलेबस चेंज हो गया। सबसे पहला चेंजेस सिलेबस के अंदर ये हुआ है कि पहले सिक्स यूनिट हुआ करते थे, अब पांच यूनिट है।
पर दोस्तों आपको ऐसा लग रहा है कि syllabus में बहुत बड़ा चेंजेस हुआ है, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं है। पहले जो सिक्स यूनिट थे अभी भी वही सिक्स यूनिट है, बस उसी को कन्वर्ट कर दिया फाइव यूनिट में। देखो अब पहले अगर आप मा-, pradeep giri academy पे जाके सर्च करोगे डिफरेंशियल कैलकुलस, जो हमारा, अ, लेसन हुआ करता था PUNE यूनिवर्सिटी का इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स वन का, अब वो उसका नाम इन्होंने क्या कर दिया पता, single variable calculus. Single variable calculus के अंदर इन्होंने देखो जाके वहां पे आप टॉपिक सर्च करो, रोल्स थ्योरम का टॉपिक सर्च करो, रोल्स थ्योरम इंजीनियरिंग, सबसे ऊपर मेरा वीडियो आएगा यूट्यूब के ऊपर, आप जाके सर्च करो। कोई भी इसमें से Taylor and Maclaurin series search करो, यूट्यूब पे मेरा वीडियो सबसे ऊपर आपको दिखाई देगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि pradeep giri academy जाके अच्छे से सर्च कर लो, इंजीनियरिंग अगर करना है अच्छे से करना है तो pradeep giri academy का साथ लेना ही होगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे रोल्स थ्योरम है, एल एम वी टी है, बाद में टेलर मैक्लोरिन्स है। चलो मैं ये सब तो जाने दो, पर आप ये याद रखो कि इसके अंदर दो लेसन को एक साथ कर दिया। फोर ईयर एक अलग सा यूनिट हुआ करता था, बट इन्होंने फोर ईयर अब साथ में ले लिया, तो मतलब दो यूनिट को इन्होंने सिंगल यूनिट में कन्वर्ट कर दिया और जिसका नाम सिंगल वेरिएबल कैलकुलस रखा। आगे का पूरा syllabus सेम है, पार्शियल डिफरेंशिएशन, देन इसके बाद देखोगे application of partial differentiation, same topic, linear algebra जिसके अंदर matrices and system of linear equation, linear algebra, eigen values and eigen vector and diagonalization of matrix. तो ऐसे टोटल पांच यूनिट है, नीचे के पूरे के पूरे syllabus सेम है, बस इन्होंने यहाँ पे चेंजेस syllabus के अंदर किया है। तो ये इस तरह से हमने आपको मैथमेटिक्स वन का syllabus बता दिया। ये अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो ये पीडीएफ हमारे pradeep giri academy के एप्लीकेशन पे वहां पे आपको दिखाई देगा, फ्री पीडीएफ सेक्शन में आपको दिखाई देगा, तो आप वहां से जाके देख सकते हो। और बाकी के syllabus जैसे इंजीनियरिंग फिजिक्स है, तो इंजीनियरिंग फिजिक्स में क्या-क्या चेंजेस है 2024 pattern के अकॉर्डिंग, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो आप वहां पे जाके उसका ओवरऑल syllabus देख सकते हो, तो उससे एक आपको आइडिया आ जाएगा कि एक्चुअल में मुझे पढ़ना क्या है। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। याद से pradeep giri academy इस चैनल को फॉलो कर लो, और साथ में इंस्टाग्राम पे हमारा pradeep giri update चैनल है, वहां पे भी इंजीनियरिंग की बहुत सारी चीजें आ रही है, तो आप उससे भी फॉलो कर सकते हो। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।